नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel electrical JNP पे। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ extension board को किस तरीके से रिपेयर किया जाता है। अगर उसमें लाइट ना आए तो उसे किस तरीके से चेक करें और कैसे पता करें कि उसमें क्या ख़राब है। तो आज की वीडियो में मैं वही बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कोई भी जवाब हो सुझाव हो तो अपनी राय हमें कमेंट में ज़रूर दें और साथ के साथ दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो देख सकते हैं यहाँ पे ये extension board जो कि देख सकते हैं यहाँ पे ये इसमें लाइट आ नहीं रहा है और ये काम नहीं कर रहा है। तो इसी को चेक करेंगे, किस तरीके से चेक करेंगे आपको मैं पूरा लाइव दिखाऊंगा। मैं यहाँ पे देख सकते हैं स्पीकर, मॉनिटर, प्रिंटर और स्पीकर के लिए है। यहाँ पे ये इसमें फ्यूज़ लगा हुआ है और ये स्विच भी लगा हुआ है। तो इसके फ्यूज़ को पहले खोल के देख लेते हैं कि फ्यूज़ सही है कि ख़राब है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्यूज़ ठीक दिख रहा है। तो चलिए हम इसको लगा के चेक करते हैं। तो जैसा कि मैं बता दूं कि किसी भी चीज़ को सबसे पहले हमें सीरीज़ में टेस्ट करना है, तो हम सीरीज़ में लगा के चेक करेंगे। तो चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने बोर्ड को जो है सीरीज़ में लगा दिया है। यहाँ पे हमारा लाइट जल रहा है और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमारा यहाँ पे कोई भी इंडिकेशन नहीं जल रहा है इस बोर्ड में, देख सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए इसको हम खोलते हैं और देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम प्लग निकाल लिए हैं सीरीज़ में और इसके जो है पांच स्क्रू को हम खोलेंगे, छः स्क्रू यहाँ पे लगे हुए हैं। तो बारी बारी से हम सभी स्क्रू को खोलेंगे। और जैसा कि मैं बता दूं कि इसको रिपेयर करना बहुत ही इजी है। और यहाँ पे आपको इसको रिपेयर करने के लिए सबसे पहले आपके पास सीरीज़ बोर्ड होना ज़रूरी है, क्योंकि बोर्ड को हम हमेशा सीरीज़ में ही लगा के चेक करेंगे, डायरेक्ट कभी भी नहीं लगाएंगे। अगर आप डायरेक्ट लगाएंगे तो शॉर्ट हो जाएगा बोर्ड। तो हम इसे सीरीज़ में ही चेक करेंगे और सीरीज़ में ही बनाएंगे। तो यहाँ पे हम इस सभी स्क्रू को खोल ले रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स स्क्रू लगे हुए हैं। तो सभी स्क्रू को हम बारीक से अच्छी तरीके से खोल ले रहे हैं। उसके बाद देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो चलिए स्क्रू को फटाफट खोल लेते हैं यहाँ पे हम। तो यहाँ पे देख सकते हैं सभी स्क्रू को हमने खोल लिया है। देख सकते हैं यहाँ पे ये शॉर्टिंग हुआ है कुछ। तो इसमें जो देख सकते हैं एक छोटी सी पीसीबी लगी हुई है। मेरे ख्याल से ये किसी के द्वारा ये खोला गया था बोर्ड। देख सकते हैं इसकी वायरिंग प्रॉपर ठीक दिख रहे हैं और पीसीबी में कुछ प्रॉब्लम दिख रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्यूज के कनेक्शन भी टूटे हुए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसके पीसीबी को खोल लेते हैं।
देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है कि पीएफ इसका जला हुआ है। तो इसको हम खोल लेते हैं पीसीबी को, देखते हैं कि हमारा ये पीसीबी ठीक होता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम सभी स्क्रू को खोल ले रहे हैं। तो यहाँ पे हमने स्क्रू को खोल लिया है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये पहले ही ये खुला हुआ था, देख सकते हैं इसके कनेक्शन कटे हुए हैं। तो हम इसके जो है कि फ्यूज के भी वायर देख सकते हैं टूटा हुआ है। तो चलिए हम इसको पहले सीरीज में चेक करते हैं, देखते हैं यहाँ तक लाइट आता है कि नहीं। तो चलिए चेक करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने सीरीज में लगा दिया है और अब हम इसे चेक करेंगे, देखते हैं कि हमारा यहाँ तक लाइट आता है कि नहीं। तो अगर आप लोग कभी भी पहली बार अगर इस बोर्ड को रिपेयर कर रहे हैं या आप सीख रहे हैं तो सावधानी पूर्वक कार्य कीजिए, क्योंकि इसमें ख़तरा हो सकता है। तो इसलिए आप लोग सावधानी से ही काम कीजिए। तो यहाँ पे हमने एक छोटी सी वायर लिया है और यहाँ पे हम शॉर्ट करके चेक कर रहे हैं। जैसा कि देख रहे हैं यहाँ पे बल्ब हमारा ब्लिंक हो रहा है। तो हम इसे सीरीज में ही चेक कर रहे हैं। तो आप लोग कभी भी चेक कीजिए तो सीरीज में ही चेक कीजिए। तो यहाँ तक देख सकते हैं लाइट हमारा आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सभी सॉकेट पे हमारा प्रॉपर तरीके से लाइट आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसके जो है कि पीसीबी में प्रॉब्लम है, पीसीबी इसके फॉल्ट हो गए हैं। तो किसी ने इसको जो है खोल के इसको डायरेक्ट कर दिया था। तो इसमें जो है हम पीसीबी को रिपेयर नहीं करेंगे। यहाँ पे फ्यूज के कनेक्शन को जो है हम इसमें जोड़ेंगे। एक बार देख सकते हैं यहाँ पे हम पेचकस से भी शॉर्ट करके चेक कर ले रहे हैं। तो यहाँ से हमारा जो है नहीं पकड़ रहा है प्रॉपर तरीके से। एक बार मैं करीब से दिखाता हूँ, तो नहीं पकड़ रहा है यहाँ पे देख सकते हैं। तो हम चलिए इसके वायर को जो है सोल्ड करते हैं। देख सकते हैं इसके जो फ्यूज के वायर है ये टूटे हुए हैं, इसको सोल्ड कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए इसको सोल्ड करते हैं। तो यहाँ इसके वायर मैंने सोल्ड कर लिया है, देख सकते हैं। यहाँ से स्विच से भी कनेक्शन दे दिया है और प्रॉपर तरीके से अच्छी तरीके से सोल्डरिंग कर दिया है। और यहाँ पे हमने पीसीबी से कोई कनेक्शन नहीं किया है, पीसीबी से हमारे ये डायरेक्ट है, क्योंकि पीसीबी इसके जो है ख़राब हो गए हैं। तो हमने डायरेक्ट यहाँ से स्विच से उठा के फ्यूज का कनेक्शन किया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे, और बहुत ही ईजी तरीके से मैंने इसको जोड़ा है। एक बार फिर से मैं सीरीज़ में चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमने सीरीज़ में लगा दिया है। एक बार फिर से मैं इसमें पेचकस के साथ शॉर्ट करूँगा आपस में। तो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से नहीं शॉर्ट हो पा रहा है, आपको मैं पास से दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं दिखाने की कोशिश, लेकिन ये पेचकस हमारा जो स्क्रू ड्राइवर टच नहीं हो रहा है। चलिए दूसरे सॉकेट में मैं चेक करता हूँ, तो नहीं हो पा रहा है। तो दूसरे सॉकेट में मैं चेक करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ऑन कर दिया है मैंने, शायद स्विच ऑफ था। तो यहाँ पे देख सकते हैं बल्ब जो है ब्लिंक कर रहा है।
देख सकते हैं, एक बार मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं तो यहाँ पे देख सकते हैं बल्ब हमारा जो है ब्लिंक कर रहा है। तो हमारा ये बोर्ड बिल्कुल सही हो गया है और इसमें जो है कि ये पीसीबी प्रॉब्लम था। तो आप लोगों ने देखा कि हमने कैसे ठीक किया इसको, और आप लोग भी घर पे ही अपने ये पीसीबी बोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं। बस सावधानी का ध्यान दीजिए, कभी भी किसी भी इक्विपमेंट को सीरीज में चेक करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।